वेलकम बैक टू मालविया केट सॉलिशन आज हम बनाने वाले है कीवेवाइस का एट पार्ट ये एक स्क्रू है प्लेन थ्रेड है इसमें राइटन साइड के और कुछ एक्स्टूड कर्ट्स यहां पे हमने अपलाई किये है वीडियो को भी से लाइक कर दीजिए और चैनल प टmp टिजिए के करेंगे璃 इस तरह से और उस लाइन को सिलाक प्लेक और होल कंट्रोल की की मदद से इस ओरिजिन पोईन के साथ मिला कर मीड्पोंड है कên ओक एक लाइं हुल और यहां से इसका पूरा फुल डायमिटर रहेगा 60 mm 16 mm इसका डायमिटर रहेगा और फीचर में जाना है और रिवॉल बॉस बेस अप्लाई करना है स्पेस को सिलेक करना है स्कैच यहां पर एक सर्कल क्रियेट करेंगे हम इसका डायमिटर रहेगा 30 mm 13.5 mm and then okay फीचर में जाना है और एक्स्टूट कट एपलाई करना है एक्स्टूट कट यहां पर ब्लाइंड कंडिशन में हमें 16 mm लेंध में कट लगाना है और यहां पर देखिए फिलिप साइड कट इसको सिलेक करना है आउटर डायमिटर हमें कट करना है इस तरह से यहां पर चैंफर एपलाई करेंगे हम इस तरह से दिखिए टूट़ करना है हुआँ हुआ हो चैंफर हमें टूएमेम पुर्टी फाइव डिग्री में इस दैमेटर को सिलेक कर दीना है तो दुन दुन साइड में चैंफर हमारी अपलाई हो जाएगी फिर शे इस पेस को सिलेक करना है और यहां पर एक center rectangle create करेंगे हम इस तरह से इसकी length रहेगी 10 by 10 का square हो गई है इस line को select करना है और इस line को select करने के बाद make relation equal कर दिना है फिर से feature में जाना है और extrude cut यहां पर apply करना है इसकी length रहेगी 15 mm flip side fillet fillet 2 mm apply करना है इस वाले corner में हमें fillet apply करना है और यह second वाला जो internal to feature बता रहा है इसे select कर देना है अब हमें क्या करना है यहां पर whole wizard लेका इस पर डॉप डाउन मेन्यू में जाएंगे और यहां पर फिचर रहा है उसे select करना है circular diameter हमें कौन सा लेना है इस वाले edge को select करना है करने के बाद आपको यहां पर up to selection select करना है और up to selection हमें इस वाली edge को select करना है इस तरह से देखिए यहां पर thread की profile हो रही है अब हमें metric die select करनी है thread 16 by 2 mm cut thread right hand side और यहां पर offset हम करेंगे 5 mm reverse और okay करना है इस तरह से देखिए यहां पर thread create हो गया है अब हमें top line select करना है edit और यहां पर दो hole पहले center line हम यहां पर create कर देते हैं इस तरह से एक center line create करने के बाद यहां पर दो circle create करेंगे दोनों circle को select करना है hole control की मदद से और equal कर देना है इसका diameter रहेगा 5 mm और hole से hole का distance रहेगा 33 mm फिली space से इस hole का center रहेगा 22.5 mm तो हमारा sketch fully define हो गया है feature में जाना है और extrude cut apply करना है simply mid plane हम यहां पर apply करेंगे और इस तरह से दोनों hole को cut लगा देंगे इस तरह से हमारा यह screw तयार हो गया है appearance हम apply करेंगे इसमें appearance में जाएंगे metal steel steel में जाने के बाद आपको all steel apply करना है तो यह हमारा eight number का part हो गया कीवेवाइस का इसको save कर देते है पार्ट नंबर eight हो गया है वीडियो अगर पसंद आया तो like कीजिए share कीजिए और comment कीजिए और channel पर नए है तो subscribe जरूर कीजिए मिलते हैं next part में तब तक के लिए जय भारत कर दो कर दो है?